Shaadi.com का आज ही डाउनलोड कीजिए।
आदाब, नमस्कार, मैं स्मृति रस्तोगी आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ और आज हमारे साथ मौजूद हैं एक ऐसी शख्सियत जिन्होंने अपनी कड़ी मेहनत और हुनर के दम पर अपने ख्वाबों को हकीकत में बदला। थिएटर और फिल्म जगत की जानी मानी हस्ती जतिन सरना।
जतिन सरना एक बेहतरीन अदाकार। दिल्ली में हुई पैदाइश और यहीं आंखों ने देखे वो ख्वाब जिन्हें हकीकत में बदलना था। लेकिन सफर आसान न था, रास्ता मुश्किलों भरा था। छोटे मोटे काम किए, नौकरी भी की, लेकिन मन नहीं लगा। ख्वाहिश थी कुछ अलग करने की और इनकी यही चाह इन्हें ले आई दिल्ली के Shri Ram centre of performing arts, जहां से इन्होंने एक्टिंग का डिप्लोमा किया। और फिर जद्दोजहद की जमीन पर चलकर इन्होंने तय किया थिएटर से फिल्मों तक का सफर। शुरुआती दौर में टेलीविजन और फिल्मों में छोटे-छोटे रोल किए, लेकिन साल 2018 की वेब सीरीज सेक्रेड गेम्स ने इनकी तकदीर पलट कर रख दी। बंटी के किरदार ने इन्हें रातों रात मशहूर कर दिया और फिर साल 2021 में आई फिल्म 83 में क्रिकेटर यशपाल शर्मा के किरदार को इन्होंने इस तरह से अदा किया कि देखने वाले इनके मुरीद हो गए। हार ना मानने वाले जज्बे और अपने जुनूनी तेवर से इन्होंने साबित कर दिया कि इंसान अगर चाहे तो कड़ी मेहनत और बुलंद हौसलों से अपनी तकदीर बदल सकता है।
जतिन जी, गुफ्तगू में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद मुझे बुलाने के लिए।
सबसे पहले मैं आपको बधाई दूंगी, आपकी जो फिल्म है 83 उसने बड़ा कमाल का काम किया है और इस फिल्म में आपके काम की बड़ी तारीफ भी हो रही है।
जी, हाँ, अच्छा अनुभव रहा उस फिल्म के साथ और <clears throat> मैं सोचता हूँ कि मेरी किस्मत अच्छी है क्योंकि सबसे पहले क्रिकेटर ही बनना चाहता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसा कि भारत का हर एक नौजवान चाहता है, या वो क्रिकेटर बनना चाहता है या वो एक्टर बनना चाहता है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो मेरा भी वही ख्वाब था, लेकिन मुझे बहुत जल्दी ये एहसास हो गया था कि सिर्फ 11 खिलाड़ी ही खेलते हैं टीम में और बाकी सब इंतज़ार में रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा कि ये जो आइडिया है वो ड्रॉप कर देना चाहिए।
हम्म।
सो फिर रुझान जो है वो फिल्मों की तरफ बढ़ गया और शुरू से ड्रामेबाजी करता ही था बचपन में घर में और वो सब।
हम्म। हम्म।
तो फिर वहाँ से एक रास्ता मिल गया।
हम्म।
रामलीला जब होती थी गली में तो उसमें पार्टिसिपेट करने लगा,
हम्म। हम्म।
पड़ोसियों की, रिश्तेदारों की शादियों में नाचने लगा, तो डिमांड जिसे कहते हैं वो बढ़ने लगी।
अच्छा।
तो फिर वहाँ से ऐसा लगा कि यार ये जब मैं करता हूँ तो अच्छा लगता है, चाहे वो मेरे दोस्त हों, परिवार के लोग हों, रिश्तेदार हों, तो वो एंजॉय करते हैं मुझे ये सब करता हुआ देख के।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर कहीं दिल में आ गया था कि ठीक है ये अच्छा है और इसमें पैसे भी अच्छे मिल जाएंगे और आप एज एन एक्टर लोगों को एंटरटेन भी करेंगे।
हम्म।
तो ये जो थॉट था उसके साथ फिर शुरुआत हुई और फिर धीरे धीरे।
आपका मगर बैकग्राउंड जो है वो थिएटर का ही है। हालांकि काफ़ी लोगों को ये बात नहीं पता है कि आपने अपने करियर की शुरुआत एक्स्ट्राज और क्राउड में काम करके शुरू की थी, लेकिन थिएटर आपका एक फाउंडेशन रहा है जतिन।
जी जी जी। हाँ, उसका सबसे बड़ा कारण जो था वो ये था क्योंकि मैं इस लाइन से कोई मेरा फैमिली का बिलोंग नहीं करता है, तो मुझे रास्ता बनाना था और मेरे पास उस वक्त ना तो इतने पैसे थे।
हम्म।
बहुत छोटी, मतलब छोटी क्या मतलब मैं ग्रेजुएशन कर रहा था तब मैंने सोचा था कि मुझे अब साइड बाय साइड एक्टिंग को करना है या इसमें सीखना है, कुछ करना है।
हम्म।
तो बॉम्बे जाने के लिए तो पैसे थे नहीं, तो मुझे ये था कि बहुत सारे लोग जो हैं वो मंडी हाउस के रास्ते से होते हुए बॉम्बे जाते हैं दिल्ली के अंदर, मतलब दिल्ली में।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगा कि क्यों ना आ, मंडी हाउस चला जाए, देखा जाए ये थिएटर क्या चीज़ है, ये क्या भला है। तो फिर मैं थिएटर की तरफ वहाँ मेरा रुख हुआ और इत्तेफाक से मेरी मुलाकात तीन बहुत बड़े दिग्गज लोगों से हुई जब मैं पहली बार पता करने गया नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में। तो रॉबिन सर, एन के शर्मा सर और मरहूम इरफान खान साहब से मेरी मुलाकात हुई और वो कुछ अपनी डिस्कशन कर रहे थे और मैं भी ऐसे ही बिल्कुल बेबाक सा लड़का उनकी डिस्कशन में कूद गया और वहाँ मैं अपनी कुछ बातचीत उनसे शेयर करने लगा और वहीं पर मुझे फिर उन्होंने बताया कि यहाँ तो ग्रेजुएशन चाहिए, तो अभी तुम ग्रेजुएट नहीं हो तो तुम श्रीराम सेंटर चले जाओ।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर मेरा रुख श्रीराम सेंटर की तरफ हुआ। आ, मेरे चाचा ने इत्तेफाक से मुझे एक कटिंग काट के दी थी कि श्रीराम सेंटर में कुछ एक्टिंग से रिलेटेड हो रहा है।
जी।
वहाँ गया तो पता चला कि कोर्स है दो साल का डिप्लोमा कोर्स, तो उसके लिए मैंने अप्लाई किया और आ, मैंने वहाँ एडमिशन लिया।
हम्म। हम्म।
और किस्मत कहूँ या बदकिस्मती कहूँ, जिस दिन पहले दिन ऑडिशन के लिए पहुँचा तो जो मुझे डायलॉग दिया गया था जो याद करने के लिए, थिएटर का एक मोनोलॉग था, बिच्छू एक नाटक है मोलियर साहब का, उसकी मिर्ज़ा की स्पीच थी जो मैं वहाँ जाते ही भूल गया।
हम्म। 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 अच्छा,
मैंने पहला ही वर्ड बोला और उसके बाद मैं ब्लैंक हो गया।
ये प्रेशर था जतिन आपके ऊपर परफॉर्मेंस को लेकर?
अब प्रेशर नहीं था, अब मुझे पता नहीं, हो, हो सकता है, हो सकता है क्योंकि पहली बार मैं इस तरह से किसी जगह जाकर परफॉर्म कर रहा था जहां पे मुझे कुछ जज करने वाला है या देखने वाला है।
हम्म। हम्म। अच्छा, ये पहली बार था ऐसा आपके साथ?
जी जी जी, और जहां मेरा करियर जहां से शायद शुरू होने वाला है।
हम्म।
मैं गया और वो डायलॉग मैं भूल गया और मेरे सामने मेरे सारे सपने ऐसे टूटते हुए मुझे नजर आ रहे थे। लेकिन पता नहीं क्यों, मगर जाते जाते मैं दरवाजे से मुड़ा और मैंने कहा कि नहीं सर, आया हूं तो कुछ तो करके जाऊंगा ही।
हम्म।
तो वहां पर मैंने फिर बच्चन साहब का खाकी फिल्म से एक डायलॉग है जो मैंने याद करा था लिख के, ऐसे ही अपने होमवर्क के तौर पे, क्योंकि मैं सबकी मिमिक्री करता था, डायलॉग याद करता था, वो मैंने सुनाया।
हम्म। हम्म।
और मुश्ताक काक जी जो मेरे डायरेक्टर हैं, मेरे टीचर हैं, उन्होंने मुझे सेलेक्ट किया और वहाँ से मेरा फिर एक सफ़र जो है शुरू हुआ।
हम्म। अच्छा, आपने पहले थिएटर किया, फिर वेब सीरीज की, फिर फिल्मों में आप आए, फिर मुंबई गए आप।
नहीं नहीं नहीं, मैंने सबसे पहले एक्स्ट्रा और क्राउड जो आपने बोली है, वहाँ से मैंने अपना करियर शुरू किया।
वही क्राउड, जी जी। हम्म।
मेरे कज़न के दोस्त हैं, वो क्राउड सप्लाई करते थे दिल्ली में जो भी फिल्मों की शूटिंग होती थी, तो मुझे बड़ा शौक था।
हम्म। हम्म।
तो उनको पता था कि ये एक्टर वैक्टर बनना चाहता है, तो मैंने कहा ठीक है।
हम्म।
तो मैंने उन्हें बोला, उन्होंने बोला तू आ जा, सुबह साढ़े चार पाँच बजे यहाँ से बस निकलती है, उसमें सब भर के हम ले जाते हैं, और डेढ़ सौ रुपये मिलते थे और खाना वाना सेट पे मिलता था।
हम्म। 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 हम्म।
और मेरा मकसद वहाँ जाकर कुछ और नहीं, बस मुझे उस वक्त तो ये होता था कि मैं देखना चाहता था कि वो जो फलाना एक्टर है या जो भी एक्टर जिसकी मैं शूटिंग में जा रहा हूँ उसकी हाइट कितनी है।
हम्म। कभी ये नहीं मन में आया कि काश मैं वहां पे हूँ एज एन एक्टर?
नहीं बिल्कुल, वो तो देखता था, वो जाना तो उसी के लिए था कि कैमरा वर्क देखना है, कैसे काम होता है सेट पे, कैसे ये लोग बिहेव करते हैं, कैसे मतलब रिहर्स करते हैं, कैसे परफॉर्म करते हैं।
हम्म। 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 और हाइट क्यों, आप ऑब्सेशन हाइट का क्यों था?
उस वक्त थोड़ा सा कद शायद शायद छोटा था, तो मुझे ये लगता था कि यार पता नहीं हो पाएगा नहीं हो पाएगा, क्योंकि तब छः फुट और बॉडी और ये सब का चलन शुरू हो चुका था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने मिलेंगे मिलेंगे शाहिद कपूर की जो फिल्म है उसके मैं उसमें मैं एक्स्ट्रा के तौर पे काम कर चुका हूँ।
हम्म। हम्म।
अब अभय देओल की फिल्म आहिस्ता आहिस्ता, उसमें मैं एक्स्ट्रा के तौर पे काम कर चुका हूँ।
अच्छा।
रंग दे बसंती के सेट पे मैं गया हुआ हूँ।
हम्म।
तो ये सब फिल्मों के सेट पे जाकर एक अच्छा एहसास हुआ और वहाँ पर
हम्म।
थोड़ा सा वो ट्रीट भी नहीं करते थे अच्छे से क्राउड वगैरह को ना, थोड़ा ऐसे ही भेड़ बकरियों की तरह भगाते थे।
हम्म। अब में क्या अंतर है? तब से अब में कोई अंतर आया कि वैसे ही?
अब कोई ऐसा उनके साथ करता है तो मैं उसको रोकता हूँ कि यहाँ पर सब इंसान है और ज़रा तरीके और तमीज़ से काम होना चाहिए।
अच्छा। हम्म। अच्छा जतिन, एक्टिंग से जी, और उसको एक्सेस करते हैं अब आप।
वो पावर आ गई है बेसिकली मेरे पास अब। जी।
अच्छा, एक्टिंग से पहले की ज़िंदगी के बारे में हमें कुछ बताइए।
बहुत साधारण सी ज़िंदगी थी क्योंकि एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली से आता हूँ, वही परिवार जॉइंट फैमिली थी और पिता जो है वो एक छोटी सी बिजनेस यूनिट है उनकी, लाल क्वार्टर कृष्णा नगर मार्केट में ज्वेलरी की, वो चलाते थे।
हम्म। हम्म।
दो भाई ताया जी और पापा वो कमाते थे, बाकी खाने वाले ग्यारह बारह लोग थे।
हम्म।
तो कर्जा जो है वो बहुत चढ़ता जा रहा था और उसने एक्चुअली मुझे कहूँ तो ज़्यादा पुश किया क्योंकि फैमिली में सब खा रहे थे और कमाने वाले दो ही लोग थे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो वो प्रेशर देखता था घर पे कि खाने की किल्लत है, कहीं घूमने नहीं जाना, मतलब आइसक्रीम के लिए भी ऐसा होता था कि यार दो रुपये तीन रुपये कोई दे दे, क्योंकि उस वक्त दो रुपये तीन रुपये बहुत बड़ी रकम होती थी, वो दे दे तो अपनी मन की इच्छाएं पूरी कर सकता था।
हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
जीन्स डालने का शौक था लेकिन नहीं थी।
हम्म।
तो मुझे लगा कि कुछ तो करना पड़ेगा दोस्त, ऐसे ही ज़िंदगी यहाँ बर्बाद नहीं की जाएगी।
हम्म।
और ये भी था कि इन लोगों को, जो मेरे पिता हैं, मेरे बड़े पापा हैं, इन लोगों को मैं कर्जे से मुक्त करा सकूं, इनकी मदद कर सकूं अपनी फैमिली की।
हम्म।
ये मेरे अंदर था एक जोश कह लीजिए, जुनून इस बात को लेकर के, उसने मुझे बहुत ज़्यादा इंस्पायर किया।
हम्म।
और मेरे फादर, मेरे बड़ों की जो मेहनत, वो जिस दिन जिस लगन से वो लगन से काम करते रहे, उसने मुझे बहुत ज़्यादा पुश किया।
हम्म।
तो फिर वो धीरे धीरे सिलसिला शुरू हुआ। मैं नालायक तो था ही पढ़ाई में, फेल होता था, वो लोग कोशिश करते रहे, पढ़ाते रहे, अच्छे स्कूल में पढ़ाया मेरे फादर ने मुझे।
हम्म। हम्म।
माँ ने तो फुल सपोर्ट किया, हर गलती पर पर्दा डालती रही, लेकिन पढ़ाई में मन ही नहीं था तो पास होना कहाँ से था।
हम्म। हम्म।
तो जैसे तैसे करके ट्वेल्थ कंप्लीट करी, फिर ग्रेजुएशन का दौर आया तो कॉलेज जाने का सपना था वो पूरा नहीं हो पाया, उतनी परसेंटेज नहीं थी।
हम्म।
ग्रेजुएट हुआ तो आ, फिर अब करियर के बारे में सोचना शुरू हुआ कि क्या करना है। दुकान पे मुझे बैठना नहीं था क्योंकि वो लोग आठ दस घंटे की ड्यूटी देते हैं और मैं एक जगह टिक के बैठ नहीं सकता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो ये बात तो तय थी कि यहाँ तो हाँ ये तो नहीं हो पाएगा, यहाँ तो नहीं बैठा जाएगा।
वो एक कलाकार में होता भी नहीं है, एक जगह पे टिक करके बैठना। जी।
तो फिर मैंने ना ऑड जॉब्स करने शुरू करे।
हम्म।
मैं जैसे डायमंड डायमंड ग्रेडिंग का कोर्स करने के लिए गुजरात चला गया, सूरत।
हम्म।
तो मेरे को लगा वहाँ से वहाँ भाग जाऊंगा मैं बॉम्बे, लेकिन मैं वहाँ एक महीना रहा, मैं बड़ा मुश्किल में रहा, अकेले मुझसे रहा नहीं गया, तो मैं वापस दिल्ली भाग आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर मैंने एक टेलीकॉम कंपनी ज्वाइन करी थी, उसमें मैं एज ए केबल ऑपरेटर काम करता था।
हम्म। अच्छा।
जी, तो मैं हॉस्पिटल्स थे मेरे पास ईस्ट दिल्ली के, मैं वहाँ जाके उनको बताता था, जो अब आप देख रहे हैं ना जो चैनल्स पे, जिन पेड चैनल्स कैसे होते हैं, तो ये मैं बुके उनको बेचने जाता था कि आप स्टार लेंगे, ये लेंगे, दूरदर्शन लेंगे या फलाना लेंगे, आपको इसके पैसे देने पड़ेंगे, आपको एक सेट टॉप बॉक्स लगाना पड़ेगा, क्योंकि उस वक्त एक केबल लगती थी बस।
बिल्कुल, जी। हम्म। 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 हम्म।
तो वो मुझे भगा देते थे कि अबे चल भाग यहाँ से, कौन है तू, ये क्या बातें कर रहा है, क्या लगेगा, कौन सी डिश, क्या डिश।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो भी सक्सेसफुल नहीं रहा, बट अब लेटर ऑन अब तो अब सब लगाते ही हैं डिश।
हम्म। हम्म।
तो ये दो तीन काम किए, फिर कुछ और एक दो सर्विसेज में गया, कंप्यूटर असेंबलिंग का ए, आ, भी मैंने काम किया हुआ है, ओल्ड राजेंद्र नगर।
आप कॉलेज की बात बता रहे थे कि कॉलेज के दिन दिन कैसे आपने पढ़ाई की जद्दोजहद से निकल करके फिर आप कॉलेज गए।
जी।
कॉलेज की कोई ऐसी यादें जो आप आज यहाँ इस Guftgoo प्रोग्राम में याद करना चाहेंगे?
कॉलेज की यादें एग्जैक्टली कुछ नहीं है, लेकिन हाँ मुझे ये ज़रूर याद है कि मैं तिमारपुर, ये जो नॉर्थ कैंपस में जो जो पूरा ये एरिया है, वहाँ जाता था जब अपना फॉर्म भरना होता था या कुछ होता था, तो मैं चुपके से कॉलेजेस के बाहर से होता हुआ निकलता था, वो देखने के लिए कि अंदर क्या होता है, क्या पढ़ाई करते हैं, कैसे होता है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
बड़ा बड़ी इच्छा थी, मगर परसेंटेज उतनी नहीं थी, इसलिए एडमिशन नहीं हो पाया।
हम्म।
तो खालसा कॉलेज के पास से निकलना, ये सब पीजीडीएवी कॉलेज जो साउथ में, ये सब कॉलेजेस के बाहर से निकल के वो देखता रहता था बस कि काश हो जाए।
हम्म। हम्म।
वो थोड़ी सी प्रॉब्लम ये थी कि बी कॉमर्स करना था, बी कॉम करना चाहता था, जबकि अगर मैं बीए करता तो शायद मेरा काम बन भी जाता, मैं कॉलेज चला जाता, बट उस वक्त अकल नहीं थी।
हम्म। हम्म।
और अब जब एक्टिंग लाइन में आया हूँ तो समझ में आया कि यार काश मैंने आर्ट्स कर ली होती तो मेरे को ज़्यादा मेरे लिए ठीक रहता, लिटरेचर पढ़ पाता, पॉलिटिकल साइंस पढ़ पाता, ज्योग्राफी समझ पाता, हिस्ट्री समझ पाता, जो एक्टर को ज़रूरी है।
हम्म।
तो बस उतनी यादें हैं। बाकी मैं कॉलेज के फेस्ट वगैरह जो भी होते थे उनमें स्नीक कर जाता था, कभी मौका लगा तो फेस्ट वगैरह देखने के लिए।
हम्म, मगर जैसे कि आप कह रहे हैं कि मैं कॉलेज के सामने चक्कर लगाता था, जाता था, देखने की कोशिश करता था, मगर अब आज अब लोग आपको देखने के लिए, आपकी झलक पाने के लिए कोशिश में लगे रहते हैं।
जी। जी।
तो वो जो सफ़र है वहाँ से कॉलेजेस का चक्कर काटने से लेकर कि अब जब लोग आपके साथ चाहते हैं एक फ़ोटो हो जाए, उस सफ़र के बारे में क्या कहेंगे?
बहुत अच्छा लगता है। मुझे लगता है कि मेहनत तो है ही, बाकी आशीर्वाद जो ऊपर वाले का रहा, परमात्मा का, और साथ ही में माता पिता का जो आशीर्वाद आशीष रहा, दोस्तों का प्यार रहा, इसने मेरी हिम्मत सबसे ज़्यादा बढ़ाई।
हम्म। हम्म।
ऑडियंस ने जो स्वीकार किया, जब मैं थिएटर शुरू किया, पहला परफॉर्मेंस दिया अपना आ, आ, डिप्लोमा कोर्स में, उसको जब लोगों ने अप्रिशिएट किया तो मुझे लगा कि अपना चांस है, हो जाएगा, अगर मैं मेहनत करता रहा तो हो जाएगा। और वही हुआ।
डट के खड़ा रहा। बॉम्बे जाने की बहुत जल्दी नहीं दिखाई, क्योंकि मुझे लगता था कि अगर मैंने दिल्ली को जीत लिया तो फिर मेरे लिए बॉम्बे आसान हो जाएगा, क्योंकि फिर उसकी धमक बॉम्बे तक जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो दिल्ली में मैंने अपना बहुत वक्त दिया। मैंने करीबन दो साल के कोर्स करने के बावजूद साढ़े तीन साल मैंने यहाँ पे और दिए। रेपेटरी कंपनी श्रीराम सेंटर की मैंने ज्वाइन की और बाहर तमाम जो इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स थे उनके साथ काम किया।
हम्म। हम्म।
फिर धीरे धीरे सिलसिला शुरू हुआ, अपना ग्रुप बनाया। एक मेरे मित्र हैं विकास, उसके साथ मिलके उसने मुझे कुछ नाटकों में रोल दिया जो बहुत अच्छे आ, लोगों को पसंद आए।
हम्म।
तो वो जो एक एक्नॉलेजमेंट आपके काम को मिलता जा रहा था, और साथ ही साथ मैंने टीवी सीरियल अपना पहला कर लिया था दूरदर्शन का, आ, क्योंकि जीना इसी का नाम है, बहुत लंबा टीवी सीरियल था वो।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर जिंदगी डॉट कॉम किया, तो वो एक मोहर जिसे कहते हैं ना, स्टैंप लगती जा रही थी, आपके काम को वैलिडेशन मिलता जा रहा था।
हम्म। अब आप अ, बहुत बिज़ी एक हस्ती हो गए हैं और घर आना जाना भी कम इतना होता होगा।
जी।
दिल्ली को कितना मिस करते हैं और ख़ासकर अगर बात करूं आपके माँ के हाथ के खाने की, तो कितना अपने घर को, माता पिता को मिस करते हैं आप?
बहुत ज़्यादा मिस करता हूँ। हालांकि टेक्नोलॉजी के चलते अब तो बात हो जाती है वीडियो कॉल पे, आ, और पिछले दो तीन सालों में कोविड की वजह से भी एक जो डर आया है, तो मिस तो करता हूँ, और इसलिए मैं अपने आप को ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट नहीं रखता हूँ।
हम्म, हाँ जी। हम्म।
मैं बॉम्बे में रहता हूँ, मेरा काम होता है तो मैं करता हूँ, चाहे मैं किसी भी सिटी में हूँ, तो मैं एक रूट बना लेता हूँ कि मैं दो एक दिन के लिए ही सही मगर दिल्ली से होता हुआ जाऊँ या आऊँ, तो मैं मिल के सबसे मंडी हाउस होकर वहाँ पे जाता ही हूँ, माता पिता से मिलता ही हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
और ऑब्वियसली माँ के खाने का तो अपना ही मज़ा है, वो आपको नहीं मिलता है कहीं भी।
हम्म। कहीं नहीं मिल सकता।
हालांकि मैं खुद अच्छा कुक हो गया हूँ अब, आ, सिखा दिया वक्त आपको सिखाता है, अब इंजॉय करता हूँ उसको बहुत।
अच्छा। <laughs> बिल्कुल। हम्म।
पहले बहुत मुश्किल आती थी, मगर माँ ने
अच्छा, ये ये आपकी जो शख्सियत है किसी ने देखी नहीं होगी कि जतिन सरना खाना भी बना लेते हैं एक अच्छा।
जी जी बिल्कुल,
अच्छा जतिन, अ, कहा जाता है कि अगर एक कलाकार एक अदायगी थिएटर में कर लेता है तो वो एक अच्छा अदाकार फिल्मों के लिए भी तैयार हो जाता है, बन जाता है।
हाँ हाँ हाँ,
आप कितना इस बात पर अग्री करेंगे?
मैं बिल्कुल सहमत हूँ इस बात से। वो कारण उसका ये है कि थिएटर आपको ना सिर्फ अभिनय के बारे में बताता है, बल्कि वो आपके निजी जिंदगी में अनुशासन कितना जरूरी है उस पर भी बात करता है।
हम्म।
डिसिप्लिन और डेडिकेशन, वो एक आपको बेहतर इंसान होने की एक जो समझ देता है ना, वो थिएटर का एक कमाल है।
हम्म।
वो आपको इतना सेंसिटिव बनाता है, वल्नरेबल बनाता है कि आप सबकी बातों को, सबके विचारों को, सबके दर्द पीड़ा सुख दुख को समझ पाते हैं।
हम्म।
वो पावर, वो शक्ति आपको जो है थिएटर प्रोवाइड करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मुझे ये एहसास हुआ थिएटर में आके यार कि मैं सही जगह आ गया, और वो आपको इतने करीब ले जाता है ना किरदारों के, क्योंकि आप हमेशा लोगों के बीच में घिरे हुए हैं।
हम्म। बिल्कुल।
ऑडियंस आप बिल्कुल अपने सामने फेस करके परफॉर्म कर रहे हैं, वहीं पर आपको रिएक्शन मिल रहा है, आपको वेट नहीं करना है कि फिल्म आएगी लगेगी, नहीं हो सकता है।
हम्म। हम्म। उससे बड़ा कोई वैलिडेशन भी नहीं हो सकता आपके काम को के लिए।
तो वो इतना अच्छा अनुभव रहा और इतने कमाल के टीचर्स मुझे मिले मेरे आ, दो साल के करियर में।
हम्म। हम्म।
उसके बाद में डायरेक्शन जब मुझे देने आ, देने आए डायरेक्टर्स, तब मुझे इतने अच्छे लोग मिले जिनसे मैंने बहुत सीखा और मैं हमेशा ऋणी भी रहूंगा और शुक्रगुजार रहूंगा थिएटर का कि उसने मुझे इस मुकाम पर लाया कि मैं आज अगर लोग कहते हैं मैं अच्छा काम करता हूं तो वो थिएटर की वजह से है।
हम्म। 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 काम की बात हो रही है जतिन, आपसे आपके काफ़ी डायलॉग्स बड़े फेमस हुए हैं, लेकिन मैं <laughs> पर्सनली आपसे सुनना चाहूँगी 83 फिल्म का कोई आपको जो डायलॉग पसंद हो अपना।
और मुझे उसमें हालांकि मुझे वो पूरा ही रोल पसंद आया यशपाल शर्मा जी का जो मैंने किरदार निभाया है, आ, आ, बहुत ही मस्त, मतलब मस्त कहना ही चाहिए वो तो, बहुत मज़ेदार कैरेक्टर है वो।
जी। हम्म। हम्म।
तो उसमें वो एक सीन है जहाँ पे वो बोलता है कि पाटला यार एक काम कर, आज तू थर्ड डाउन चले जाइयो।
हम्म। हम्म।
मैंने पाटला से इसके क्यों क्या हो गया? बोला एसटीडी हो गई है यार।
हम्म, हाँ।
मैंने इसे कि क्या, मैंने तुम्हें मना किया था यार, तुम लोग ये क्या? मैंने बोला यार कुछ नहीं है, एसटीडी है, सोडा पिला, सोडा पीऊंगा डकार आएगा, एसटीडी ठीक हो जाएगा। मैंने इसे अबे एसटीडी, अबे एसटीडी उससे ठीक नहीं होती है। तो बोलता अबे यार मेरी तो उसी से होती है, तू सोडा दे। Then Sunil Gavaskar साहब का जो कैरेक्टर थे कि बोला एसिडिटी कह रहा है यार वो, तो वो एक बहुत ही मज़ेदार सीन है।
एसिडिटी है ये, हम्म।
बाकी एक मुझे बड़ा प्यारा वो भी सीन लगता है जिसमें वो बोलता है जिम्पा और उनका सीन है पिच पे, वो बोल रहे हैं यार आराम से यश, शॉट अच्छा था मगर रिस्क ना ले।
हम्म। हम्म।
तो कहता ओके ओके जिम्पा ओके, तो कहना ओके ओके करी जांदा, करता तू अपनी है।
हम्म। हम्म। कर दो तुमने।
तो ये कुछ बहुत ही कमाल के सीन्स लगे मुझे और ख़ास तौर पे मैं इसी माध्यम से कबीर खान सर का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे मौका दिया आ, उस फिल्म के अंदर।
हम्म। सेक्रेड गेम्स की अगर बात करूं तो उस जो वो वेब सीरीज़ थी उससे आपका काम काफ़ी चर्चा में आ गया, आप लाइमलाइट में आए, फोकस में आए सेक्रेड गेम्स से।
जी जी।
ये जो किरदार है ये कैसे मिला आपको सेक्रेड गेम्स का?
हर चीज़ का मेरे ख्याल में ना एक बेस होता है। तो जैसे मैं थिएटर में कैसे आया उसकी कहानी शुरू होती है कि मैंने क्राउड से शुरुआत की।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये सीरीज मिलने से पहले मेरा काम अनुराग सर ने एडिट किया था एक फिल्म हमारी, जिशान कादरी उसके डायरेक्टर थे, और वो फिल्म थी मेरठिया गैंगस्टर्स।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म,
तो वो बहुत लोगों ने पसंद करी और जब वो अनुराग सर ने देखी तो अनुराग सर बहुत खुश हुए।
हम्म। हम्म।
उन्होंने फिल्म वो एडिट करी और उन्होंने कहा यार ये लड़का कौन है जिसने संजय फॉरेनर का कैरेक्टर किया।
हम्म। हम्म।
तो जी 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 जी।
ये भी किरदार काफी फेमस हुआ था जतिन आपका।
और मेरी मुलाकात तो नहीं हो पाई उनसे, लेकिन उनका एक रिकॉर्डेड मैसेज मेरे को सुनने को मिला जिसमें उन्होंने ये बात कही।
हम्म।
तो उसके बाद से मैं लगातार उनके Facebook मैसेंजर से उनके टच में रहा। मैं उनको खूब मैसेज करता था कि सर, क्योंकि उसके 2014 में वो फिल्म रिलीज हुई थी, उसके बाद दो साल मेरे पास काम नहीं था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैं उनको मैसेज करता रहा लगातार कि सर मुझे काम दो, काम दो, आपने बोला था अच्छा काम करता है तू, आप काम नहीं दे रहे हो, क्या मैंने इतना बुरा किया, क्या मेरा काम ठीक नहीं था, तो फिर आपने क्यों कहा?
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो जवाब नहीं देते थे और मैं इरिट मतलब फ्रस्ट्रेट भी होता था कि यार इस बंदे ने काम की तारीफ करी है, अब ये काम भी नहीं दे रहा है, ये क्या चक्कर है।
हम्म। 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 हम्म।
बट फिर एक दिन जब मैं दिल्ली में रहते रहते बिल्कुल अक गया था कि यार अब मुझसे बर्दाश्त नहीं हो पा रहा है यहाँ पे और रहना, और मैंने तय किया कि अब बम्बई मुझे जाना है और मैं बम्बई आ गया।
हम्म। हम्म।
वहाँ आने के ही शायद महीने के अंदर अंदर मुझे एक दिन पता लगा कि मुकेश छाबड़ा कास्टिंग कंपनी से मुझे कॉल आया कि आइए आपको एक स्क्रीन टेस्ट आपका करना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं वहाँ गया और मैंने इस रोल के लिए ऑडिशन दिया और हाथों हाथ जो है अनुराग सर का अप्रूवल आ गया कि हाँ ठीक है, इस लड़के को फाइनल करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो मुकेश सर और अनुराग सर ने उसको फाइनल किया और इस तरह से मुझे वो रोल मिला।
हम्म। हम्म।
और फिर किरदार की तैयारी के लिए मैं कुछ नहीं करता था, मैं सिर्फ वहाँ के लोकल लोग जो हैं, मेरे मराठी लोग जो हैं, मैं उनको ऑब्जर्व करता था, ख़ासतौर पे जो यंग लड़के हैं तो वो कैसे बात करते हैं, कैसे बोलचाल है, कैसे उनकी बिहेवियर क्या है, वॉक क्या है, किस चीज़ को कैसे खींचते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
हिंदी अलग है, पंजाबी अलग है, बंगाली अलग है, मराठी बिल्कुल अलग है।
बिल्कुल। हम्म।
मुझे बड़ी प्यारी लगती है वो भाषा।
हम्म।
तो वो मैं ऑब्जर्व करता रहा और मेरे ख्याल से शायद उसी की वजह से वो
एक अच्छे अदाकार के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि ऑब्ज़र्व करें, क्योंकि वही आपके काम पे रिफ्लेक्ट भी करता है।
जी जी करेक्ट।
नाजरीन, जिस तरह से आपकी मोहब्बत Guftgoo प्रोग्राम को मिल रही है उसके लिए हम तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए यूं ही मुस्कुराते रहिए, गुनगुनाते रहिए और देखते रहिए Guftgoo. खुदा हाफिज।
तो वो सब काम नहीं मिल रहे थे, वही साइड में आ जाओ, दोस्त बन जाओ, मेन विलन के गुंडे बन जाओ, ये बन जाओ, वो काम मुझे करना ही नहीं था।
हम्म। हम्म।
मैंने कर लिया अब जितना मुझे करना था, लेकिन अब मैंने वो नहीं करना था। तो वो कामों को मना करता जा रहा था, तो वो मेंटल इतना ज़्यादा प्रेशर हो गया था कि मुझे डिप्रेस हो गया मैं थोड़ा सा, कि कि मन का काम नहीं मिल रहा है।
जो मन का काम नहीं मिल रहा था आपको। जी।
बच्चन साहब का बड़ा फ़ैन हूँ, तो उनकी फिल्म का वो डायलॉग मुझे पता नहीं क्यों बार बार ऐसे वो करता है कि वो कहते हैं कि मैं आज भी फेंके हुए पैसे नहीं उठाता डाबर साहब।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
तो वो मुझे बहुत, वो बहुत स्टाइलिश है ना, तो वो मुझे बहुत पसंद है। रहीम चाचा कल से एक और कुली हफ्ता देने से इनकार करने वाला है। तो ये सब मुझे बहुत
हम्म।
फैसिनेट करते हैं कि ये जो स्टाइल है, डायलॉग बाजी है, तो ये बहुत, इससे बड़ा मैं मुतासिर हुआ।
हम्म। हम्म।
हनीमून के लिए कहाँ जाना है?
कहाँ जाना है?